नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Genius Chalk पे। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं profit and loss का सेवेंथ पार्ट। तो अगर आपने अभी तक सिक्स्थ पार्ट नहीं देखे हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सिक्स्थ पार्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आपको सेवेंथ पार्ट के सारे ट्रिक्स बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सेवेंथ पार्ट में दोस्तों हम वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो हमने सिक्स्थ पार्ट के लास्ट क्वेश्चन में किया था, जिसमें ये वाले क्वेश्चन आते हैं कि ए ने अगर बी को कुछ सामान बेचा किसी प्रॉफिट पे या लॉस पे, फिर बी ने सी को बेचा और सी ने डी को बेचा, आगे डी का कॉस्ट प्राइस या सी का कॉस्ट प्राइस दिया होता है, ए का पूछा जाता है। ये सारे टाइप के क्वेश्चन जितने भी आपके लेटेस्ट एग्जाम्स में आए हैं वो सभी आज के वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो इंतज़ार किस बात का, स्टार्ट करते हैं। ए ने एक आर्टिकल सेल किया जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ ए को कॉस्ट किया था, इन्होंने बी को उसे बेचा थर्टी परसेंट के प्रॉफिट पे। बी ने आगे उसी आर्टिकल को सी को बेचा और उससे टेन परसेंट का प्रॉफिट कमाया। और अब बोल रहे हैं कि सी ने कितना पैसा बी को दिया होगा। ये आपका आया है C I S F H C M twenty twenty three में। तो देखिए यहाँ पे ए, उसके बाद बी और उसके बाद सी। आप जानते हैं थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट का मतलब होता है थर्टी बाई हंड्रेड, जिसको लिखते हैं थ्री बाई टेन। तो अगर ए कोई चीज़ टेन रुपीज़ में लाया होगा तो उसने थ्री रुपीज़ का प्रॉफिट कमाया होगा, यानी कि थर्टीन रुपीज़ में बी को सेल किया होगा। बी ने जब सी को सेल किया तो टेन परसेंट, टेन परसेंट होता है वन अपॉन टेन, और ये प्रॉफिट है तो प्लस होगा। तो अगर बी कोई चीज़ टेन रुपीज़ की लाया तो उसने उसको इलेवन रुपीज़ का बेचा होगा सी को। ठीक है, अब यहाँ प्रॉब्लम आ रही है बी की, क्योंकि बी सेम नहीं है तो इसको हम सेम बनाएंगे। अब देखिए हम क्या कर सकते हैं, ये थर्टीन है, ये टेन है, तो क्या करेंगे, इसको टेन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको थर्टीन से कर देते हैं। तो ये थर्टीन से हुआ तो फिर ये भी थर्टीन से होगा, और ये टेन से हुआ तो ये भी आपका टेन से होगा। यानी कि अब आपका जो रेशो है वो बन जाएगा यहाँ पे हंड्रेड, और ये देखिए ये थर्टीन इंटू टेन आपका बन जाएगा वन थर्टी, और ये इलेवन इंटू थर्टीन बनेगा वन फोर्टी थ्री। इसका मतलब हमारे पास अब ये आ गया है रेशो ए बी सी का। अब हम इससे ही सारी चीज़ें जो है वो काउंटर करेंगे। तो इसका मतलब आप पूछा है ये फाइव हंड्रेड क्या था, देखिए फाइव हंड्रेड वो था जो ए को कॉस्ट हुआ था। इसका मतलब ये हंड्रेड यूनिट्स, ये वाला जो ए का है वो यहाँ पे हंड्रेड है, वो एक्चुअली में फाइव हंड्रेड था, क्योंकि ए की कॉस्ट ये थी। तो अगर हंड्रेड यूनिट्स की वैल्यू फाइव हंड्रेड है तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, फाइव।
पूछा किसका है कि सी ने कितना पे किया बी को, है ना। तो सी ने देखिए वन फोर्टी थ्री यूनिट्स पे किया है। देखिए ये बी ने किया था वन थर्टी और सी ने किया वन फोर्टी थ्री। तो अगर वन यूनिट की वैल्यू फाइव है तो वन फोर्टी थ्री यूनिट्स की वैल्यू क्या होगी भाई, वन फोर्टी थ्री का फाइव टाइम्स। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, फोर्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो ये आएगा सेवन हंड्रेड फिफ्टीन और सेवन हंड्रेड फिफ्टीन होगा आपका ऑप्शन ए। ठीक है, तो इस वजह से इसको कर सकते हैं। बेसिकली रेशियो का रूल हमने यहाँ पे अप्लाई किया है, तो आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, राजू ने एक आर्टिकल रवि को बेचा टेन परसेंट प्रॉफिट पे, रवि ने सेम आर्टिकल रामू को बेचा टेन परसेंट लॉस पे। रामू ने इतना पे किया रवि को, तो राजू ने रवि को कितना पे किया होगा। सेम टाइप है, तो यहाँ पे लिखिए, क्योंकि सबके नाम आर से स्टार्ट होते हैं तो पूरा लिखना पड़ेगा, राजू फिर रवि और फिर रामू। अब यहाँ पे राजू ने रवि को ten percent profit, ten percent का मतलब वन अपॉन टेन। तो अगर राजू कोई चीज़ टेन यूनिट्स की लाया तो उसने एक रुपये का प्रॉफिट कमाया रवि को बेच के, यानी कि वो हो गया इलेवन। ठीक है, रवि ने उसे रामू को बेचा है टेन परसेंट लॉस पे, लॉस का मतलब हो गया माइनस वन बाई टेन, क्योंकि लॉस है तो माइनस। तो अगर रवि टेन की लाया तो उसको एक रुपये का नुकसान हो गया, उसने रामू को नौ यूनिट्स की बेची। अब हमें यहाँ पे रवि को सेम करना होगा, तो रवि को सेम कर लेते हैं। यहाँ ये इलेवन है, इसको टेन से करना पड़ेगा, टेन को इलेवन से, तो ये भी आपका इलेवन से और ये भी आपका टेन से, तो इसका मतलब ये टेन इंटू टेन आपका राजू का बनेगा हंड्रेड, हंड्रेड, और फिर यहाँ पे रवि, रवि हो गया वन वन ज़ीरो और यहाँ रामू हो गया आपका नाइन्टी नाइन। अब इन्होंने क्या पूछा कि रामू ने अगर इतना पे किया, यानी कि नाइन्टी नाइन पे फोकस करना पड़ेगा। इन्होंने कहा नाइन्टी नाइन, ये है आपका वन फोर एट फाइव, तो राजू ने रवि को कितना दिया है, यानी कि ये हंड्रेड की वैल्यू आपसे पूछी है, तो जो भी आंसर होगा वो ऑब्वियसली हंड्रेड का मल्टीपल होगा। अब यहाँ से पहले इसको इक्वेट करके निकाल लेते हैं। तो अगर आप इसको इक्वेट करोगे तो ये आपका आ जाएगा यहाँ से नाइन्टी नाइन, तो इलेवन नाइन ज़ा और इलेवन वन ज़ा, यहाँ आप देख सकते हो एट प्लस वन नाइन और फाइव प्लस फोर नाइन, तो नाइन इलेवन से डिवाइड होगा, इलेवन वन ज़ा इलेवन और थ्री एट इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री और इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, तो नाइन वन ज़ा और नाइन फिफ्टीन ज़ा आप जानते हो। तो वन यूनिट की वैल्यू फिफ्टीन हो गई, तो हंड्रेड यूनिट्स की वैल्यू भी हंड्रेड इंटू फिफ्टीन हो जाएगी, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड। ये आपका S S C multitasking staff twenty twenty three में पूछा गया है, तो आंसर इसका हो गया जी ऑप्शन सी। इसके बाद शोभा ने एक स्मॉल प्लॉट खरीदा किसी रेजिडेंशियल एरिया में सिक्स लाख का, उसके बाद उसे लक्षिता को बेचा ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे।
लक्षिता ने फिर उसे दिनेश को बेचा टेन परसेंट के लॉस पे, तो दिनेश ने उसके लिए कितना पे किया? सेम एग्जाम में पूछा है, S S C M T S twenty twenty three. देखिए तीन लोग हैं, शोभा, लक्षिता और दिनेश। अब क्योंकि नाम डिफरेंट लेटर से स्टार्ट होते हैं तो हमने उनको डिफरेंट लेटर दे दिया है। तो इस इसकी बात हम बाद में करेंगे, पहले हम परसेंटेज की बात करते हैं। तो लक्षिता को बेचा गया ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे, ट्वेंटी परसेंट होता है आप जानते हो वन अपॉइंट फाइव, और प्रॉफिट है तो हम लिखेंगे प्लस। तो ये शोभा है, ये लक्षिता है, ये दिनेश है। तो शोभा ने पाँच की कोई चीज़ खरीदी है वो प्लॉट, तो अब उसने एक का प्रॉफिट कमाया, यानी लक्षिता को छः का बेचा। लक्षिता ने दिनेश को बेचा टेन परसेंट नुकसान पे, तो टेन परसेंट होता है वन अपॉइंट टेन, और वन अपॉइंट टेन जो है वो होगा, अगर लक्षिता ने इसको टेन का खरीदा था तो उसे दिनेश को नाइन का बेचा होगा। अब देखिए सिक्स और टेन इसको सेम करना है, तो सिक्स और टेन का एल सी एम थर्टी होता है। तो आप क्या करेंगे कि ये जो सिक्स है इसको आप मल्टीप्लाई कर लेंगे फाइव से और इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे थ्री से, तो ये सेम हो गया। तो इसको थ्री से किया तो इसको भी थ्री से, और इसको फाइव से तो इसको भी फाइव से, तो यानी ये आपका आ गया ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे ये आ गया आपका थर्टी, और यहाँ पे ये आ गया आपका ट्वेंटी सेवन। ठीक है, अब शोभा की वैल्यू दी हुई है, तो अब दिनेश का पूछा यानी ट्वेंटी सेवन का पूछा, तो आंसर ट्वेंटी सेवन का मल्टीपल होना चाहिए। और आप देख सकते हो कि ट्वेंटी सेवन का मल्टीपल यानी कि उसके अंदर क्या होना चाहिए, थ्री का क्यूब होना चाहिए, यानी कि थ्री का मल्टीपल। तो कौन सा ऑप्शन थ्री का मल्टीपल नहीं है? जैसे देखो सिक्स प्लस फोर टेन, ये थ्री का मल्टीपल नहीं है, आंसर नहीं हो सकता। Six plus eight fourteen, sum of digits नहीं है, ये हो सकता है और ये हो सकता है, ये दस और आठ अठारह है ना। तो अब हम प्रॉपरली चेक कर लेते हैं। तो ये पच्चीस यूनिट की वैल्यू जो कि शोभा की है, ये आपको दी हुई है छः लाख, यानी कि छः लाख। ठीक है, छः लाख मतलब पाँच जीरो, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा अपॉन पच्चीस। तो पच्चीस इसको सॉल्व कर लीजिए, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, फिर ये आएगा ट्वेंटी फाइव आपका फोर ज़ा हंड्रेड, और फिर यहाँ पे आएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब हमें एक यूनिट की वैल्यू मिल गई ट्वेंटी फोर थाउजेंड, तो हमें निकालनी है ट्वेंटी सेवन यूनिट्स की, तो इसका भी ट्वेंटी फोर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो twenty seven into twenty four ये आपका आंसर हो जाएगा। तो एक यूनिट की वैल्यू ट्वेंटी फोर के और हमें ट्वेंटी सेवन यूनिट्स की वैल्यू निकालनी थी जो दिनेश का प्राइस था, तो twenty seven into twenty four K, K मतलब तीन जीरो, तीन जीरो तो चलो लास्ट में आ ही जाएंगे। ये ऑप्शन कैंसिल हो ही चुके थे हमारे।
तो ये दो बचे हैं, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे यूनिट डिजिट से काम करेंगे। ये देखिए सेवन इंटू फोर जब करते हैं तो ट्वेंटी एट आता है, यानी लास्ट में एट चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन कैंसिल हो गया, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। बाकी आप सॉल्व कर सकते हो twenty seven into twenty four, तो देखो twenty four into seven, twenty into seven one forty और seven into four twenty eight, तो ये वन सिक्सटी एट होता है, वन सिक्सटी एट। और यहाँ से ट्वेंटी फोर यानी कि वन सिक्सटी एट आ गया, तो sixteen carry, twenty four to ज़ा आपका forty eight, forty eight plus sixteen होगा आपका सिक्सटी फोर, तो सिक्स फोर्टी एट आपका थाउजेंड आ जाएगा answer, which is option B. तो पूरा भी सॉल्व कर सकते हो और डायरेक्टली भी देख सकते हो, यूनिट डिजिट से चेक करके आंसर टिक कर सकते हो जल्दी से। एक मैन्युफैक्चरर टेन परसेंट का प्रॉफिट कमाता है जब वो अपने प्रोडक्ट्स को होलसेल डीलर पे बेचता है। होलसेल डीलर पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट कमाता है जब वो रिटेलर को बेचता है। रिटेलर कस्टमर से ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट कमाता है। तो आर्टिकल का प्रोडक्शन बताइए जिसमें कस्टमर का जो पेमेंट है वो आपको दिया हुआ है, यानी कि शुरुआत में प्रोडक्शन जो थी उस पर कितना पैसा लगा था। तो देखिए बढ़ते बढ़ते कस्टमर को बारह हज़ार का मिला, यानी उससे कम होगा तो ये सारे ऑप्शन का आपके कम है। सेम एग्जाम में पूछा है, देखते हैं। टेन परसेंट होता है वन अपॉन टेन प्रॉफिट है, फिफ्टीन परसेंट होता है three upon twenty, twenty five percent होता है वन अपॉन फोर। इन सब की इन सब का यूज़ करेंगे तो देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर, फिर होलसेल डीलर और फिर रिटेलर और फिर कस्टमर, चार हैं। तो टेन परसेंट यानी मैन्युफैक्चरर यहाँ से शुरू होता है। अगर मैन्युफैक्चरर टेन यूनिट्स में लाया तो उसने होलसेल डीलर को इलेवन में बेचा है, ठीक है जी। इसके बाद होलसेल डीलर ने रिटेलर को फिफ्टीन परसेंट, यानी होलसेल डीलर अगर बीस रुपए का लाया है तो उसने तीन रुपए का प्रॉफिट कमाया, यानी कि ट्वेंटी थ्री। इसके बाद यहाँ से रिटेलर ट्वेंटी फाइव परसेंट कमाता है, इसका मतलब अगर रिटेलर चार रुपए का लाया तो वो प्लस एक पाँच यूनिट्स का उसको बेचेगा। अब ये हमें बताना है, तो कस्टमर का पेमेंट हमें दिया हुआ है तो ये हमें इसको बताना है, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करना। सेकेंड स्टेप होता है ऐसे और ऐसे, थर्ड स्टेप होता है ऐसे और ऐसे, फोर्थ स्टेप ये होता है। तो पहला स्टेप अगर लिखें तो आप लिखोगे ten into twenty into four, ये वाला, ठीक है, ये हो गया मैन्युफैक्चरर। अब आते हैं होलसेल डीलर पे, तो ये स्ट्रेट होता है इलेवन इंटू ट्वेंटी और इंटू फोर, ठीक है। होलसेल डीलर का रिटेलर को, तो ये होता है इलेवन इंटू ट्वेंटी थ्री ऐसे और ऐसे और इंटू फोर, और ये लास्ट में होता है eleven into twenty three into five. तो अब आप सॉल्व करके देख सकते हो, कुछ कैंसिल होता है तो काट देते हैं, बट कैंसिल होगा नहीं क्योंकि फाइव सब में नहीं है, इलेवन भी सब में नहीं है, और ट्वेंटी थ्री भी नहीं है, ठीक है। अब देखिए किसका पूछा है कस्टमर, ये इसका पूछा है, ये वाला है ना। तो आंसर आपका टेन, ट्वेंटी और फोर का मल्टीपल होना चाहिए, तो ठीक है, ये सभी हैं। अब चेक करते हैं, तो ये दिया हुआ है eleven into twenty three into five, और इसकी वैल्यू आपको कितनी दी है, ये है जी आपकी वैल्यू यहाँ पे one two six five zero. अब आप देखो ये कटना चाहिए किसी ना किसी से, तो ये सात और ये सात, इलेवन से कटेगा, इलेवन वन ज़ा इलेवन, वन सिक्स इलेवन one ज़ा इलेवन, तो ये फाइव ज़ीरो। अब ट्वेंटी थ्री से कटेगा, ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा होता है और बचा फाइव, तो फाइव टेन से कटेगा, तो भाई ये एक्चुअली इसका टेन टाइम्स ही है, तो एक यूनिट की वैल्यू टेन है। तो आपको ये पूछा था कि ये मैन्युफैक्चरर स्टार्टिंग में प्रोडक्शन कितना था, तो ये इसकी वैल्यू पूछी थी, तो भाई इसको भी टेन टाइम्स कर दो, तो ten into twenty into four को टेन टाइम्स करो, क्योंकि इसको सॉल्व करके एक यूनिट की वैल्यू दस आ रही है, तो यहाँ पे इंटू टेन करोगे तो सौ इंटू बीस ये हो गया एट्टी, आपका एट हंड्रेड, तो एट थाउजेंड आंसर हो जाएगा, which is option A. ठीक है, तो ये इस तरीके से आप इसको रेशो को सेम कर सकते हो। ये ऐसे या तो मल्टीप्लाई ऐसे कर सकते हो, या इसका एक और भी होता है कि आप इसको ऐसे लिख दो, यहाँ पे इलेवन लिख दो, यहाँ पे इलेवन लिख दो, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री लिख दो और यहाँ पे ट्वेंटी लिख दो, है ना, यहाँ पे फोर लिख दो, यहाँ पे फोर लिख दो। इसके बाद क्या करो कि आप सीधे सीधे इसको यहाँ पे ऐसे मल्टीप्लाई करो, देखो इस वे से। ये भी एक इसका वे होता है समझने के लिए, जैसे ten into twenty into four ऐसे लिख सकते हो, तो ये लिखा ten into twenty into four, फिर eleven into twenty into four ऐसे लिख सकते हो, ये आ गया। फिर third eleven into twenty three into four ये आ गया, तो ये वाला आ गया। इसके बाद last eleven into twenty three into five, तो ये लास्ट वाला आ गया, है ना। और लास्ट वाले को कंपेयर कर लिया तो one two six five zero ही टेन टाइम्स आ गया, तो इसकी वैल्यू हमने निकाली जो कि इसका टेन टाइम्स हो जाएगी। तो आप ऐसे भी कर सकते हो और ऐसे भी। ये हमने प्रॉपर रेशो में सारे मेथड्स प्रॉपरली डिस्कस किए हैं, आप वहाँ जाके देख सकते हो। फिफ्टीन में आते हैं, अनिल ने बीना को कार बेची है ट्वेंटी परसेंट पे, बीना ने फर्दर करण को, करण ने इतना पे किया, तो अनिल के लिए कॉस्ट प्राइस क्या था। देखिए अनिल, बीना और करण, तो अनिल यहाँ पे twenty percent one by five, twenty five percent one by four, ठीक है। अब अनिल ने बीना को बेची है, तो इसका मतलब अगर अनिल ने पाँच की खरीदी है तो ये इसको छः की बेची होगी। तो बीना ने करण को बेची है, इसका मतलब ये चार था तो इसने एक रुपये एक्स्ट्रा, एक यूनिट एक्स्ट्रा कमाया, इतने की होगी। तो करण ने इतना पे किया। अब देखो इसको सेम करना है तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर लो, इसको थ्री से, इसको भी थ्री से, तो ये भी टू से आपका हो जाएगा। तो सिंपल वैल्यू है टेन, ट्वेल्व, ये सेम हो गया देखो, और ये हो गया आपका फिफ्टीन, ठीक है। अब करण ने इतना पे किया, यानी कि ये करण है, तो फिफ्टीन यूनिट्स की वैल्यू दी हुई है, तो फिफ्टीन यूनिट्स की वैल्यू है टू टू फाइव के।
तो वन यूनिट की वैल्यू हो जाएगी, आपको पता है फिफ्टीन स्क्वायर होता है तो फिफ्टीन थाउजेंड, एक यूनिट की value fifteen thousand. Cost price of the car for Anil, तो अनिल ने कितने की खरीदी होगी भाई, एक की वैल्यू पंद्रह हज़ार तो दस की वैल्यू भी दस इंटू पंद्रह हज़ार होगी, वन फिफ्टी थाउजेंड यानी कि डेढ़ लाख। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। प्रवीण ने स्टडी टेबल जोया को दिया टेन परसेंट लॉस पे, जोया ने आदर्श को दिया ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट पे, आदर्श ने खरीदा टू टू फाइव जीरो का, तो प्रवीण के लिए कॉस्ट क्या था। देखिए ये प्रवीण है, ये जोया है, ये आदर्श है। तो प्रवीण टेन परसेंट लॉस पे बेचा यानी माइनस, जोया ने ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी कि प्लस। तो बस इसको यूज़ कर लीजिए। तो यहाँ अगर टेन यूनिट्स का प्रवीण लाया था तो नाइन यूनिट्स का जोया को बेचा। फिर जोया ने आदर्श को जो बेचा, अगर वो चार यूनिट्स का लेके आई थी तो उसने पाँच यूनिट्स का बेचा। अब हमें इसको सेम करना है तो यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, यहाँ पे फोर से, यहाँ पे नाइन से, तो यहाँ पे भी नाइन से और यहाँ पे भी फोर से, तो ये बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा आपका फोर्टी। यहाँ पे आप देख सकते हो ये सेम हो गया जो कि हो गया थर्टी सिक्स, और यहाँ पे हो गया फोर्टी फाइव। ये रेशो बन गया। आदर्श ने खरीदा है टू टू फाइव जीरो का, इसका मतलब ये लास्ट वाले का दिया हुआ है। फोर्टी फाइव यूनिट्स की वैल्यू कितनी है, टू टू फाइव जीरो। तो आप जानते हो फोर्टी फाइव फाइव ही होता है ये, तो एक यूनिट की वैल्यू फिफ्टी आ गई। तो प्रवीण के लिए पूछा था यानी कि चालीस यूनिट की वैल्यू पूछी थी, तो चालीस का फिफ्टी टाइम्स हो जाएगी जो कि हो जाएगी दो हज़ार। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ने लैपटॉप बेचा बी को फिफ्टीन परसेंट के प्रॉफिट पे, बी ने सेम लैपटॉप सी को बेचा ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट पे, सी ने उसे डी को बेचा फाइव परसेंट के लॉस पे। तो अगर ए और डी के बीच में जो प्रॉफिट है उसकी वैल्यू इतनी है तो सी को वो लैपटॉप कितने रुपए का पड़ा। ठीक है, तो देखिए चार हैं तो सबसे पहले हम परसेंटेज लिख देते हैं। फिफ्टीन परसेंट होता है आपका three by twenty, fifteen by hundred, तो ये प्लस होगा प्रॉफिट। फिर ट्वेंटी परसेंट होता है वन अपॉन फाइव, ये भी प्लस। फाइव परसेंट होता है one upon twenty, five upon hundred minus one by twenty. अब इसका रेशियो लिख देते हैं जल्दी से, ए बी फिर सी फिर डी। ये आपका आया है C S F H C M twenty twenty three के एग्जाम में। तो अब देखिए अगर ए ने इसे ट्वेंटी का खरीदा तो तीन रुपये का प्रॉफिट कमाया, तो बी को मिला ट्वेंटी थ्री का। अगर बी ने इसे पाँच रुपये का खरीदा तो एक रुपये का प्रॉफिट कमाया, इसको मिला, तो सी को बेचा उसे छः का। अब सी ने जब इसको बीस रुपये का खरीदा, उसने लॉस कमाया पाँच परसेंट का, यानी कि पाँच परसेंट बीस का एक हो गया, तो एक कम पे उसको मिला, यानी कि उसने एक कम पे बेचा डी को, तो डी को मिला एक कम पे, that is nineteen. तो ये हो गया। अब आप जानते हो इसका रूल हम ऑलरेडी कर चुके हैं।
कि आप या तो इसको स्ट्रेट लिख सकते हो, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री, जो यहाँ लिखा है वही आगे, यहाँ पे सिक्स, जो ये है इसको यहाँ पे फाइव, ये वाला इसको कैरी करो यहाँ पे ट्वेंटी और यहाँ पे भी ट्वेंटी। अब वर्टिकली इसको मल्टीप्लाई कर लो, तो ये मल्टीप्लाई करोगे आप तो twenty into five into twenty, ये आपका आएगा two thousand hundred into twenty. यहाँ पे आप करोगे तो ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा वन वन फाइव, one one five का डबल टू थर्टी, तो ये आएगा ट्वेंटी थ्री हंड्रेड। यहाँ पे करोगे तो twenty three into six into twenty, तो ये आपका ट्वेंटी थ्री सिक्स ज़ा one thirty eight, one thirty eight का double two seven six zero. यहाँ मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी थ्री सिक्स ज़ा वन थर्टी एट और वन थर्टी एट को नाइनटीन से करना है, तो नाइनटीन एट ज़ा one fifty two, nineteen three ज़ा फिफ्टी सेवन और पंद्रह सेवेंटी टू हो गया, सेवन ये हो गया, नाइनटीन और सेवन ट्वेंटी सिक्स हो गया, तो ये हो गया जी आपका टू सिक्स टू टू। तो ये आपका ए बी सी डी का रेशियो आ गया। अब जो इसने बोला है वो देखिए, इसने बोला है ए और डी का डिफरेंस, तो ए और डी का डिफरेंस ये रहा, जो कि हमारे हिसाब से है six hundred and twenty two units. आप देखिए ए और डी का, तो ये आ रहा है आपका सिक्स ट्वेंटी टू, ठीक है। अब पूछा है सी का, यानी कि टू सेवन सिक्स ज़ीरो की वैल्यू आपको बतानी है। तो अब हमारे पास डिफरेंस आ गया है सिक्स ट्वेंटी टू का, और अब हमें बताना है कि टू सेवन सिक्स ज़ीरो का आंसर क्या होगा। अब ये डेसिमल में है, इसको सॉल्व थोड़ा देख लेते हैं क्या हो सकता है। तो टू सेवन सिक्स ज़ीरो ये बताना है, तो सिक्स ट्वेंटी टू की वैल्यू आपको दी हुई है कितनी, one four nine two point eight zero, ठीक है, ये आपको दी हुई है। तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, इसको डिवाइड करना पड़ेगा सिक्स ट्वेंटी टू से, और हमें निकालना है टू सेवन सिक्स ज़ीरो का। तो टू सेवन सिक्स ज़ीरो की वैल्यू क्या होगी कि हम इसको यहाँ पे ऐसे मल्टीप्लाई कर देंगे टू सेवन सिक्स ज़ीरो। तो अब हमारा क्वेश्चन जो है वो इतने में चेंज हो गया कि हमें इसको सॉल्व करना है। कौन सा ऑप्शन ट्वेंटी थ्री का मल्टीपल नहीं है या सिक्स का मल्टीपल नहीं है, है ना। इस तरह से देख सकते हो कि ट्वेंटी थ्री का मल्टीपल जैसे कौन नहीं है, तो वो आप डायरेक्टली निगलेक्ट कर सकते हो, है ना। तो अब हम आगे देख लेते हैं कि कौन सा, जैसे ये वाला ऑप्शन है, देखो ये थोड़ा ऑड सा लग रहा है। ट्वेंटी थ्री अगर करेंगे तो ट्वेंटी थ्री थ्री ज़ा सिक्सटी नाइन तो हो जाएगा, लेकिन अगर आगे चलेंगे फिफ्टी फाइव कैंसिल नहीं, तो ये आंसर नहीं हो सकता, तो आप ऐसे रिजेक्ट कर सकते हो। जैसे ये ट्वेंटी थ्री से देखो, ट्वेंटी थ्री थ्री ज़ा sixty nine, three three one zero four, ये भी आंसर नहीं हो सकता। ये देखो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री आपका थ्री ज़ा तो नहीं, टू ज़ा फोर्टी सिक्स, फिर फोर्टी सिक्स में जाएगा तो ये आपका नाइन टू, तो ट्वेंटी थ्री फोर ज़ा, ये जा सकता है। ये ट्वेंटी थ्री से हो रहा है क्या, ट्वेंटी थ्री आपका ट्वेंटी थ्री फोर ज़ा ट्वेंटी थ्री थ्री ज़ा नहीं होगा, ट्वेंटी थ्री टू ज़ा ही होगा। तो ट्वेंटी थ्री टू ज़ा फोर्टी सिक्स, तो ये टू ज़ीरो टू बचेगा, टू ज़ीरो टू बचेगा। तो और फिर ट्वेंटी थ्री से ये सिक्स टाइम चला जाएगा, ट्वेंटी थ्री सिक्स ज़ा वन एटी फोर, और फिर ये कितना बचेगा आपका एट बचेगा और यहाँ से वन बचेगा और ये वन एटी फोर, तो ये भी पूरा पूरा चला जाएगा। तो इन दोनों में से एक आंसर हो सकता है, आप ऐसे कर सकते हो। बाकी इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे दो डेसिमल जाएंगे तो नीचे हंड्रेड आएगा, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, यहाँ एक ज़ीरो से एक ज़ीरो। अब इसको सॉल्व करते हैं, थ्री वन वन और ये हो जाएगा आपका वन थर्टी एट। अब ये बड़ा नंबर है, इसको सॉल्व कर लेते हैं इससे, ये तो डायरेक्ट कटना चाहिए क्योंकि आंसर डेसिमल में नहीं है। तो इसको जब आप डिवाइड करोगे तो देख लेते हैं डिवाइड करके क्या हमें यहाँ पे मिलता है। तो अब हमें इसको डिवाइड करना है, one four nine two eight zero को डिवाइड करना है थ्री हंड्रेड एंड इलेवन से। तो देखो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है, तो फोर से चेक करेंगे, फाइव से जाएगा नहीं क्योंकि थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, ज़्यादा हो जाएगा। तो वन टू और फोर फोर माइनस करें एट, फिर यहाँ पे फोर, फिर यहाँ पे टू, फिर ये एट यहाँ आ जाएगा। अब आप देखो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और इलेवन एट ज़ा एटी एट, यानी कि पूरा का पूरा जाएगा। हालांकि ये ज़ीरो यहाँ पे नहीं है, कैंसिल हो चुका है। तो two four eight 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 times चला गया, इसका मतलब ये इससे एग्जैक्टली जो है कट गया कितना टाइम्स, फोर्टी एट टाइम्स। और फोर्टी एट को अब आपने सिर्फ वन थर्टी एट से मल्टीप्लाई करना है तो आंसर हो जाएगा वही। तो वन थर्टी एट को फोर्टी एट से मल्टीप्लाई करना है, कैसे कि एक ट्रिपल डिजिट एक डबल डिजिट, तो पहले इसको करो एट एट sixty four six carry, फिर इसको और इसको मल्टीप्लाई करो और ऐड करो, तो एट फोर ज़ा थर्टी टू और एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर और थर्टी टू फिफ्टी सिक्स और छः कैरी भी था, तो ये हो गया सिक्सटी टू। अब यहाँ टू लिखो और छः फिर से कैरी। अब ये वाला हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे कि अब हम इसको ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे। ये हमारी वैदिक मैथ्स की क्लास में हमने देख ही लिया होगा। तो कैलकुलेशन बूस्टर एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आप देख सकते हो, ये सारे वीडियोस पड़े हुए हैं कैलकुलेशन वाले। तो यहाँ देखो अब ये वाला हमने कर लिया, अब इसकी बारी, तो एट वन ज़ा एट और एट थ्री ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व और एट ट्वेंटी और ये सिक्स ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ पे आएगा टू कैरी। अब लास्ट में जो होता है ये होता है फोर वन ज़ा फोर प्लस टू सिक्स, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। राम ने सूटकेस बेचा मोहन को ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पे, मोहन ने शाम को बेचा फोर्टी परसेंट पे, शाम ने कितना पे किया तो राम ने उसे कितने में खरीदा था। ये आपका S S C C G L में आया है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। तो राम, मोहन और श्याम परसेंटेज लिख लेते हैं, ट्वेंटी परसेंट होता है वन बाय फाइव और फोर्टी परसेंट होता है टू बाय फाइव, तो ये सब प्रॉफिट है तो प्लस होंगे। तो अगर राम ने कोई चीज़ पाँच यूनिट्स की खरीदी है तो एक का प्रॉफिट कमाएगा तो छः यूनिट मोहन को बेचेगा, और मोहन ने अगर कोई चीज़ पाँच यूनिट की खरीदी है तो दो प्रॉफिट कमाएगा और सात की शाम को बेचेगा।
अब देखिए यहाँ पे मोहन को सेम करना है तो या तो इसको यहाँ ऐसे छः यहाँ लिख दीजिए, पाँच लिख दीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, या इसको सेम कर लीजिए, एक ही बात है। आगे कैंसिल हो नहीं रहे हैं। तो इन्होंने कहा शाम ने इतना पे किया है, यहाँ पे शाम है आपका ये, तो फोर्टी टू यूनिट्स की वैल्यू दी हुई है वन फोर थ्री ज़ीरो है ना, तो फोर्टी टू की वैल्यू दी हुई है, राम ने कितने में, तो ये पच्चीस की वैल्यू पूछी है आपसे, तो ठीक है, तो फोर्टी टू की वैल्यू है वन फोर थ्री ज़ीरो, तो एक की वैल्यू हो जाएगी one four three zero by forty two, पच्चीस की वैल्यू होगी एक के लिए डिवाइड, ज़्यादा के लिए मल्टीप्लाई, तो ये आपको सॉल्व करना है one four three zero upon forty two into twenty five. अगर आप देखो क्या ये डायरेक्टली कैंसिल हो रहा है, इसको अगर करें ट्वेंटी वन और फिर ये आएगा seven one five, twenty one से डायरेक्ट कैंसिल हो रहा है क्या, ट्वेंटी वन फोर ज़ा एट्टी फोर, ट्वेंटी वन थ्री ज़ा सिक्सटी थ्री, तो एट फाइव बचेगा, तो ये डायरेक्ट कैंसिल नहीं हो रहा है ना, और ट्वेंटी वन ट्वेंटी फाइव भी डायरेक्टली कैंसिल नहीं होता, यानी जो आंसर होगा वो डेसिमल में होगा, और एक ही ऑप्शन है मेरे दोस्त जो डेसिमल में है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि पूरा पूरा कैंसिल ही नहीं हो रहा, तो इसको आप पूरा पूरा सॉल्व कर सकते हैं। ये आपका ट्वेंटी वन है और ये आपका सेवन वन फाइव है, ठीक है, तो सॉल्व कर सकते हैं। तो सेवन वन फाइव और ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये आएगा ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा आपका सिक्स वन ट्वेंटी फाइव, बारह कैरी, ट्वेंटी फाइव और बारह आपका थर्टी सेवन हो जाएगा, थ्री कैरी हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव सेवन ज़ा वन सेवेंटी फाइव और थ्री वन सेवेंटी एट। तो अब इसको डिवाइड करना है आपने ट्वेंटी वन से, तो अब देखिए ट्वेंटी वन एट ज़ा, अब इसको डिवाइड करना है हमें, हालांकि आंसर हम ऑलरेडी मार्क कर चुके हैं बट जस्ट एक सोल्यूशन के लिए हम कर रहे हैं सॉल्व। देखिए one seven eight seven five और इसको ट्वेंटी वन से करेंगे तो आप देखो ट्वेंटी वन आपका एट ज़ा जाएगा, सारे ऑप्शन एट से स्टार्ट होते हैं तो एट से तो जाएगा ही, एट वन ज़ा एट, एट वन ज़ा एट यहाँ पे, और एट टू ज़ा सिक्स, दस बचेगा तो एक सौ सात बचेगा। अब ट्वेंटी वन फाइव ज़ा आपका एक सौ पाँच होता है तो एट फिर फाइव जाएगा, अब आएगा आपका दो पाँच, तो ये एट फिफ्टी वन से जाएगा, ट्वेंटी वन और फोर ज़ीरो, तो आगे आप देख लेना ये फिर से वन से जाएगा, तो यही आंसर आ जाएगा eight fifty one point one nine. ठीक है, तो अच्छा क्वेश्चन था, ये भी कैलकुलेटिव था, आपको इसको ऐसे ही देखना था कि क्योंकि पूरा कट नहीं रहा तो आंसर डेसिमल में जाएगा और एक ही ऑप्शन डेसिमल में है तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए ए ने आर्टिकल बेचा बी को इतने परसेंट प्रॉफिट पे, बी ने सी को बेचा इतने प्रॉफिट पे। अब cost price of C thirty percent more than है कॉस्ट प्राइस ऑफ ए, तो प्रॉफिट परसेंटेज, अब ये थोड़ा डिफरेंट लैंग्वेज में कर लेते हैं इसको।
कि ए ने बी को बेचा ट्वेंटी फाइव परसेंट पे, यानी कि वन अपॉन फोर पे, और बी ने सी को बेचा कुछ प्रॉफिट पे, वो बताया नहीं, लेकिन ये बताया कि सी का कॉस्ट प्राइस ए के कॉस्ट प्राइस से थर्टी परसेंट ज़्यादा है। थर्टी परसेंट का मतलब थ्री बाई टेन, तो प्लस होगा। तो अब लिख लेते हैं इसको ए बी सी। तो अब ए ने कितने में बेचा है, तो ए ने अगर चार रुपये में ख़रीदा था तो इसने एक रुपये एक्स्ट्रा लगा के बी को बेचा, ठीक है। अब बी ने फर्दर सी को बेचा, हमें नहीं पता कितने में, लेकिन इन्होंने कहा कॉस्ट प्राइस ऑफ सी, जो भी ये कॉस्ट प्राइस ऑफ सी है ये थर्टी परसेंट ज़्यादा है ए से। अब आप देखो ये ए का कॉस्ट प्राइस कितना है, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि ये जो सी है, सी जो है, अगर ये ए टेन है, अगर ये ए टेन है तो सी कितना है, थर्टीन है मेरे दोस्त। तो ये दिया हुआ है इसमें, है ना, कि अगर ए टेन है तो सी उससे cost price of C thirty percent ज़्यादा है, तो ये अगर ए टेन है तो सी आपका कितना होगा, थर्टीन होगा। तो ये आपका रेशियो यहाँ पे दिया हुआ है। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो। देखो इसमें ए जो है हमें सेम करना है, तो ये फोर और टेन, फोर और टेन का एल सी एम ट्वेंटी होता है, तो हम क्या करेंगे कि इसको फाइव से कर देते हैं, इसको टू से, इसको फाइव से किया तो इसको भी फाइव से, इसको टू से तो इसको भी टू से। तो अब आप देखो ये ट्वेंटी हो गया जो कि सेम हो गया, तो ये आ गया ट्वेंटी। यहाँ पे बी तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सिक्स। अब क्या पूछा है वो देखिए, इन्होंने कहा profit percentage earned by B, तो इसका पूछ रहे हैं कि बी ने कितना कमा लिया। तो profit percentage earned by B यानी कि जब बी ने सी को बेचा तो कितना कमाया। तो आप देखिए प्रॉफिट परसेंटेज का मतलब ये हुआ कि ये कॉस्ट प्राइस हो गया और ये सेलिंग प्राइस हो गया, तो प्रॉफिट इनका डिफरेंस होता है। तो एक यूनिट इन्होंने कमाई, और आप जानते हो कि प्रॉफिट परसेंट होता है profit upon cost price into hundred. तो प्रॉफिट एक कमाया और किस पे कमाया, कॉस्ट प्राइस पच्चीस था और इंटू हंड्रेड, आप जानते हो एक बटे पच्चीस चार परसेंट होता है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो यहाँ बस इसने कंफ्यूज करने के लिए ए और सी में खेला है डायरेक्टली। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ने एक टॉय बी को बेचा फिफ्टीन परसेंट पे, बी ने अब दोबारा ए को बेचा ट्वेंटी परसेंट पे और इतना गेन कमाया। तो ए ने कितना पे किया था उस टॉय के लिए ओरिजिनली, सबसे पहले कितना पे किया था, तो फिफ्टीन परसेंट पे ए ने बी को बेचा। तो अगर आप इसको, अब क्योंकि ए और बी की बात हो रही है तो अगर आप इसको हंड्रेड से ले लोगे, क्योंकि बी ने फिर ए को दिया, तो आपका थोड़ा इजी हो जाएगा काम। तो हंड्रेड से वन वन फाइव में, क्योंकि पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट कमाया। अब बी के पास जो वन वन फाइव था उसने इसका ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कमाया और फिर दोबारा ए को बेचा। तो अब आप इसका ट्वेंटी परसेंट निकाल सकते हो, तो वन वन फाइव का ट्वेंटी परसेंट होगा वन पॉइंट फाइव, जो कि हो जाएगा ट्वेंटी थ्री रुपीज़, तो ट्वेंटी थ्री रुपीज़ और इसमें ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा वन थर्टी एट। या आप ऐसे भी बोल सकते हो कि एक सौ पंद्रह का एक सौ बीस परसेंट निकालना पड़ेगा क्योंकि बीस परसेंट का प्रॉफिट कमाना है। तो ट्वेंटी फाइव ज़ा ट्वेंटी सिक्स फाइव आपका ट्वेंटी थ्री टाइम्स, तो ट्वेंटी थ्री सिक्स ज़ा फिर ये वन थर्टी एट आ जाएगा। इसका मतलब जो सामान बी को एक सौ पंद्रह में मिला था उसने ए को वापस वन थर्टी एट रुपीज़ में बेच दिया। तो अगर ऐसा है तो यहाँ से आप देख सकते हो कि यहाँ ट्वेंटी थ्री यूनिट्स का हमारा गेन हो रहा है, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि फाइव फिफ्टी टू का है। तो ट्वेंटी थ्री यूनिट्स की वैल्यू फाइव फिफ्टी टू है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, ट्वेंटी थ्री टू ज़ा फोर्टी सिक्स और ट्वेंटी थ्री नौ बचेगा, ट्वेंटी थ्री फोर ज़ा नाइन्टी टू। तो एक यूनिट की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ गई। अब पूछा क्या है, इन्होंने पूछा है कि ए ने ओरिजिनली, तो ए का ओरिजिनल था ये हंड्रेड यूनिट्स, तो हंड्रेड यूनिट्स की वैल्यू भी इसका चौबीस टाइम्स हो जाएगी, ट्वेंटी फोर टाइम्स, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड। यानी इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। बहुत बढ़िया लैंग्वेज का क्वेश्चन है, हंड्रेड मानोगे थोड़ा ईजी होगा, रेशियो से भी आप इसको कर सकते हो। ए ने कुछ आर्टिकल खरीदा और इतना रुपया उसके रिपेयर पे लगाया, फिर बी को बेचा, फिर बी ने सी को बेचा इतने में, सी ने फाइनली उसे इतने प्रॉफिट के साथ इतने रुपए में सेल कर दिया। तो ए ने कितना पे किया था, ये आपका आया है U P S I twenty twenty one में। तो देखिए, तो सबसे पहले परसेंटेज को सॉर्ट करते हैं। थर्टी परसेंट होता है आपका three by ten, twenty percent होता है माइनस वन बाय फाइव क्योंकि लॉस है, और टेन परसेंट आपका होता ही है वन बाय टेन, ये आप जानते ही हो। तो अब देखते हैं, तो ए है, ए है, फिर बी है और फिर सी है, है ना। मान लेते हैं इसने डी को बेचा होगा। तो चार लोग हैं, देखते हैं। तो सबसे पहले अब चार सौ दस रुपये उसने रिपेयर पे भी लगाया, ये हम बाद में कंसीडर इसमें कर लेंगे। फिलहाल ए ने बी को बेचा थर्टी परसेंट पे, तो अगर बी ने टेन रुपीज़ में ख़रीदा था तो इसने थर्टीन में, सॉरी ए ने टेन रुपीज़ में ख़रीदा था तो बी को थर्टीन में बेचा होगा। बी ने सी को बेचा ट्वेंटी परसेंट के लॉस पे, तो अगर बी ने पाँच यूनिट में ख़रीदा तो इसको चार में बेच दिया क्योंकि एक कम करवाना था। फिर सी ने इसको फाइनली टेन परसेंट के प्रॉफिट पे, टेन परसेंट का मतलब अगर सी ने दस का ख़रीदा तो इसको डी को मान लेते हैं बेचा ग्यारह यूनिट्स में, ठीक है। तो ए का बताना है। तो देखिए अब हमें इसको पहले इसको सॉर्ट करना है, तो उसके लिए आप जानते हो यहाँ हम थर्टीन लिख देंगे, यहाँ हम थर्टीन लिख देंगे, यहाँ फोर लिख देंगे, यहाँ फाइव लिख देंगे, यहाँ टेन लिख देंगे, यहाँ टेन, और इन सबको ऐसे मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो ये बन जाएगा आपका टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, into ten five hundred, thirteen five ज़ा sixty five into ten six fifty, thirteen four ज़ा फिफ्टी टू इंटू टेन आपका फाइव ट्वेंटी, थर्टीन फोर ज़ा fifty two, fifty two into eleven, तो ये बन जाएगा आपका फाइव सेवन टू, क्योंकि पाँच यहाँ लिखा, दो यहाँ लिखा, इनके बीच में पाँच और दो का गैप लिखा, तो फाइव सेवेंटी टू। अब इन्होंने कहा सी ने फाइनली उसे इतने प्रॉफिट पे बेचा है, ठीक है। तो अब ए का पूछा है, ए का पूछा है, तो देखिए सी ने इसे कितने में बेचा, तो देखिए अगर सी को ये चीज़ पाँच सौ बीस की मिली थी तो उसने बेची कितने की, फाइव सेवेंटी टू की, है ना। इसका मतलब इस चीज़ का वैल्यू दिया हुआ है, इसकी इसकी वैल्यू क्या दी दी है वो देख लेते हैं। तो ये है आपका फाइव सेवेंटी टू, तो भाई फाइव सेवेंटी टू यूनिट्स की वैल्यू दी है आपकी ये टू टू एट एट। तो इसको सॉल्व करते हैं, एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी अपॉन फाइव सेवेंटी टू। कहते हैं ए ने कितना पे किया होगा ए का, तो फाइव हंड्रेड यूनिट्स का होगा, तो हम यहाँ फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, फाइव हंड्रेड से। तो आप देख सकते हो ये सीधा सीधा चार से जा रहा है, है ना। तो ये चार इंटू पाँच सौ तो कितना आ गया, ये आपका आ गया टू थाउजेंड। तो टू थाउजेंड हमारे अकॉर्डिंग ए ने जो है ये लगाया था। लेकिन अब यहाँ आप अगर देखोगे तो ऑप्शन तो है नहीं टू थाउजेंड का, क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ एक चीज़ और है। तो इसने चार सौ दस रुपये पहले रिपेयर पे लगाए, फिर उसने बी को बेचा थर्टी परसेंट प्रॉफिट पे। इसका मतलब ये जो आपका आ रहा है ये तो इस फाइव हंड्रेड की वैल्यू आ रही है। तो इसका मतलब उसने पूछा एक्चुअली ए ने कितना किया था स्टार्टिंग में, इसका मतलब इस टू थाउजेंड में से हमें ये चार सौ दस रुपये वापस लेने होंगे ना, तभी तो जाके ये पता चलेगा कि ए ने इनिशियली कितना कितने में उसको खरीदा था, क्योंकि चार सौ दस रुपये तो उसने रिपेयर में लगा दी, इसी वजह से दो हज़ार इसमें ऑप्शन में नहीं है। इस वजह से बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन है। तो चार सौ दस रुपये निकाल दीजिए तो जो आएगा वही हमारा आंसर आएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो, तो ये आपका टेन में से बन गया nine, one five nine zero, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए। ठीक है, तो रिपेयर अगर दिया हुआ है तो ध्यान रखना ये जो आपने ये निकाला है पाँच सौ, ये दो हज़ार रुपये जो आए हैं ये रिपेयर का अमाउंट ऐड करके आए हैं। बेसिकली ये हुआ कि अगर एक्स रुपये में ख़रीदा था तो चार सौ दस रुपये में रिपेयर लगे, उसके बाद ये दो हज़ार बना। तो यहाँ पूछ रहा है कि एक्स की वैल्यू क्या है, तो इसलिए इसको चार सौ दस को हमने माइनस कर दिया और वो आ गया वन फाइव नाइन जीरो, क्योंकि चार सौ करते तो सोलह सौ हो जाता, उससे दस और कम कर दिया तो one five nine zero answer का हो जाएगा, which is option A. तो बहुत केयरफुल रहना है इस टाइप के क्वेश्चन में आपने। तो दोस्तों ये था आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया। ऐसे और सेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप हमारी live classes लेना चाहते हैं आने वाले सारे एग्जाम्स के लिए, चाहे वो placement हो, चाहे वो आपका आर आर बी हो, ए एल पी हो, एन टी पी सी हो या एस एस सी हो या कोई और एग्जाम हो, तो आप टेलीग्राम लिंक ज्वाइन करके वहाँ पे रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। ये सेशन देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।